Hello everyone, welcome to the this amazing platform. हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं कि एनसीईआरटी कैसे पढ़ें, एनसीईआरटी क्यों पढ़ें। बेसिकली ये ज़रूरी है, पहले कैसे पढ़ें ये तो बाद की बात है, पहले हम लोग ये देखेंगे एनसीईआरटी क्यों पढ़ना चाहिए और ख़ासतौर से क्यों बोला जाता है ये यूपीएससी पीसीएस एस्पायरेंट्स को एनसीईआरटी कवर करना चाहिए। तो देखो, एनसीईआरटी कवर करने के पीछे सिंपल एक लॉजिक ये है कि यूपीएससी या फिर किसी भी पीसीएस के सिलेबस में, यूपीएससी और पीसीएस के सिलेबस में कभी भी आपको ये नहीं कहा गया है कि आपको कौन सी बुक पढ़नी है, कौन सी बुक पढ़नी है, इसका डिटेल तो किया नहीं गया है, है ना। और जब इसका डिटेल नहीं किया गया है तो हमें जो भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने हैं, जो भी इंफॉर्मेशन जो भी इंफॉर्मेशन हमें कलेक्ट करने हैं वो इंफॉर्मेशन हमें लेने हैं ऑथेंटिक सोर्स से। कहाँ से? एक मानक स्रोत हमें चाहिए। कहाँ से? मानक स्रोत आवश्यक है। अब रही बात कि जो मानक स्रोत है वो मानक स्रोत हम किसे माने, क्योंकि हमें मॉडर्न हिस्ट्री पढ़नी है, हमें एंशिएंट पढ़नी है, हमें आर्ट एंड कल्चर पढ़ना है, तो हमें उसके लिए अलग अलग मार्केट्स में बुक हैं और वो मार्केट में जो भी बुक है वो बेस किसको बनाते हैं, वो किस आधार पे लिखे गए हैं। क्योंकि यूपीएससी के सिलेबस में तो चीज़ें बता दी गई हैं, बीपीएससी के और अदर पीसीएस के एग्जाम में चीज़ें बता दी गई हैं, बट कहाँ से उस इंफॉर्मेशन को ले ये नहीं बताया गया है। अगर ऐसा कुछ सबसे आसान तो ये होता कि यूपीएससी और बीपीएससी या फिर अदर पीसीएस का एक अपना बुक ही लॉन्च कर देते कि इसको इसको पढ़ लो, एग्जाम के क्रैक हो जाएगा, तब तो हमारे लिए बहुत ही आसान हो जाता वो। लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। तो इस स्थिति में हमें मानक या स्टैंडर्ड सोर्स को हमें फॉलो करना पड़ेगा। तो सबसे स्टैंडर्ड सोर्स हमें एनसीईआरटी को फॉलो करना चाहिए, क्योंकि एनसीईआरटी एक पाठ्यक्रम है, एक टेक्स्ट बुक है, और टेक्स्ट बुक में जो भी इंफॉर्मेशंस होते हैं वो ऑथेंटिक माने जाते हैं। हालांकि टेक्स्ट बुक में कई बार गलतियां भी होती हैं, तो उस गलतियों को बाद में रेक्टिफाई कर लिया जाता है। आमतौर पर वो किताबें बिल्कुल सही होती हैं। तो एनसीईआरटी और उसके बाद इग्नू की बात होती है।
इग्नू के बुक को फॉलो कर सकते हैं, आप उसके मॉड्यूल्स को, सेलेक्टिव मॉड्यूल्स को फॉलो कर सकते हैं, देख सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि हम बहुत ज़्यादा पढ़ नहीं सकते हैं, हमारे पास इतना ज़्यादा लग्जरी नहीं होता है, इतना ज़्यादा लिबर्टी नहीं होता है कि हम उस चीज़ों को डिटेल में पढ़ें। देन हमारे पास ये मजबूरी हो जाती है आमतौर पर कि हम बहुत लिमिटेड सोर्स को, कन्फाइंड सोर्स को पढ़ें जो ऑथेंटिक भी हों और जिससे हमारे जो भी नीड है, जो भी हमारा रिक्वायरमेंट है वो पूरा हो जाए। तो एक तो हो गया वो मानक किताब, स्टैंडर्ड बुक हो गई। देन बात होती है हमारे नीड की, जो हमारा रिक्वायरमेंट है उसकी बात होती है। तो उस स्थिति में हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि हमारे रिक्वायरमेंट को सबसे बेहतर कोई फुलफिल कर सकता है तो वो एनसीईआरटी ही है। अब रही बात कि एनसीईआरटी कहां से पढ़नी है, क्या करना है, कहां से हमें कवर करना है, तो एक बात तो आप लोग ये दिमाग में डाल लो कि एनसीईआरटी में सारी किताबें कवर नहीं करनी है, हमें भी वहां पे चुन के पढ़ना है।
चश्मा दीजिए।
और चुन के कैसे पढ़ना है, तो first you have to go through your syllabus of UPSC. आप यूपीएससी के सिलेबस के से गुजरिए, उसको अच्छे से समझिए, और उसके बाद आपको क्या करना है कि उस यूपीएससी सिलेबस को पढ़ने के बाद उस सिलेबस को अलग-अलग टुकड़ों में तोड़ लो। और अगर हमें हिस्ट्री पढ़नी है, सपोज अगर हमें हिस्ट्री पढ़नी है तो उस सिलेबस के अकॉर्डिंग हिस्ट्री हमें कहाँ कहाँ से मिलेगी, तो उस सिलेबस में जो भी टॉपिक दिया हुआ है, जैसे कि अगर मान लिया प्री हिस्ट्री की बात करते हैं, इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात करते हैं, या फिर हम वैदिक एज की बात करते हैं, तो वो हमें कहाँ से मिलेगा। तो हम क्या करेंगे उसके लिए कि एनसीईआरटी को कवर करने की कोशिश करेंगे। और आप यकीन मानो,
पेन दिए सर वो पेन। हाँ ये।
आप यकीन मान लो कि वो जो एनसीईआरटी है हमारी, वो एनसीईआरटी आपको सिक्स टू ट्वेल्व में चीज़ें ऐसी बताई गई हैं जो आपके बेसिक कॉन्सेप्ट को बिल्ड करती हैं, आपके कॉन्सेप्ट को बनाती हैं। सिक्स टू ट्वेल्व है ना, उसके नीचे नहीं जाना, उसके नीचे कुछ है भी नहीं, है ना। तो सिक्स टू ट्वेल्व में आपको क्या करना है कि आपको चीज़ों को कॉन्सेप्ट अगर बनाना है तो आपको ऐसा महसूस होगा कई बार की कि भाई सिक्स की किताब तो बच्चों की किताबें हैं, सेवन की किताब बच्चों की किताबें हैं, लेकिन वो किताब बच्चों की हैं तो बच्चों को वो किताब इसलिए पढ़ाया जा रहा है कि बच्चों का जो कॉन्सेप्ट है वो कॉन्सेप्ट बिल्डअप हो, बच्चे चीज़ों को शुरू से ही समझें। और बच्चे जब चीज़ों को शुरू से समझेंगे तभी तो वो उससे आगे की पढ़ाई कर पाएंगे। अब मान लो कि हम लोग शुरू करने के पहले इलेवन और ट्वेल्व, इलेवन और ट्वेल्व डायरेक्ट हम अगर इसी को पढ़ना शुरू कर दें तो जो कॉन्सेप्ट वाली बात होती है, जो बेसिक बात होती है, वो मिसिंग होती है। इलेवन ट्वेल्व की किताब को इस लिहाज से लिखा जाता है कि ये मान लिया जाता है कि आपने सिक्स से पढ़ाई की होगी और आपको उसके बेसिक्स, उसके बैकग्राउंड आपको पता है। अगर उसके बेसिक्स और बैकग्राउंड आपको पता है तब इलेवन ट्वेल्व को समझना आसान होता है। नहीं तो गलती वहां पे हो जाती है कि आप इलेवन ट्वेल्व को कवर कर रहे हैं और इलेवन ट्वेल्व को कवर करने के बाद आपको लगता है कि कुछ ऐसे टर्म को यूज किया गया जिसका मतलब आपको समझ में नहीं आ रहा है। जैसे मान लिया कि वहां पर एक टर्म यूज होता है और वो टर्म यूज होता है, बहुत साधारण सा मैं बात बोल रहा हूं, सुलेमान किरथार के इलाके में कृषि प्रारंभ हुआ। मान लिया ये लाइन लिखा हुआ है कि सुलेमान और किरथार के इलाके में कृषि प्रारंभ हुआ, ठीक है। अब हमें यह समझना पड़ेगा कि सुलेमान और किरथार का रेंज किधर है, एंड then वहां पे कृषि प्रारंभ हुई तो कौन सी खेती प्रारंभ हुई और वहां पर कौन सा साइट है। तो आप लोग अगर सीधे पढ़ लेते हैं कि मेहरगढ़ में, मेहरगढ़ में कृषि की शुरुआत हुई, तो मेहरगढ़ कहाँ है भाई? तो सुलेमान किरथार है। तो इलेवन ट्वेल्व की किताब में आपको मेहरगढ़ का नाम मिलेगा, शायद सुलेमान और किरथार का नाम ना मिले। आपको अगर एलेवेंथ में मिलता है कि कोल्डिहवा में चावल की खेती हुई या भीमबेटका में हमें शेल्टर्स मिले हैं, आश्रय मिले हैं हमारे मेसोलिथिक एंड नियोलिथिक एज के लोगों के, तो भीमबेटका को कैसे रिलेट करेंगे नर्मदा वैली से, ये बातें आपको बताई गई है जूनियर क्लास में। आपको ये बताया गया है जूनियर क्लास में कि मेसोलिथिक एज में जो टूल्स हैं वो टूल्स छोटे क्यों होते चले गए। सीनियर क्लास में आपको सिर्फ ये बताया गया कि जो मेसोलिथिक एज था वहाँ पर माइक्रोलिथ का यूज होता था, लेकिन वाई माइक्रोलिथ, क्यों माइक्रोलिथ का इस्तेमाल होता था, ये बातें आपको पता तब चलेंगी जब आप नीचे की क्लास को पढ़ेंगे। दूसरी बात है कि आपको एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम में नॉलेज का होना बहुत ज़रूरी है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम में अगर नॉलेज आपके पास नहीं होगा तो जब आप मेंस की आंसर राइटिंग करेंगे, जब आप मेंस की आंसर राइटिंग करेंगे तो वहां पर मेंस आंसर राइटिंग में जो इंट्रोडक्शन होता है, जो इंट्रो होती है, और फिर जो कंक्लूजन होता है, और फिर उस इंट्रो और कंक्लूजन का जो आपके पास मटेरियल होना चाहिए, जो कॉन्सेप्ट होना चाहिए, अगर वो नहीं है तो आप उतना स्ट्रांग कॉन्सेप्ट बिल्ड नहीं कर पाएंगे। सपोज that अगर आपसे पूछा जाए बहुत हायर लेवल का क्वेश्चन कि भारत की भौगोलिक सीमाओं ने, भारत की भौगोलिक सीमाओं ने किस प्रकार हमें बाह्य आक्रमण से बचाया और किस हद तक उसी भौगोलिक सीमाओं के कारण हम मध्य एशिया की संस्कृति से संबंधित रहें, अगर ऐसा कोई सवाल है तो हमें यह पता होना चाहिए कि हमारा जो इंडिया है उसके इस इलाके में माउंटेन रेंज है और इस इलाके में जो माउंटेन रेंज है वो माउंटेन रेंज का नेचर कैसा है, ये हमें पता होना चाहिए। यानी हमें अपनी ज्योग्राफी को हिस्ट्री से कनेक्ट करने का तरीका मालूम होना चाहिए। और ये सब चीज़ें आपको पता होंगी कहाँ से, तो जो बुक्स हैं वो बेसिक्स वाली, जो बेसिक्स बुक हैं वो आपको पता होना चाहिए। बेसिक बुक पढ़ने का एक भी और भी फायदा है कि हम हिस्ट्री को, ज्योग्राफी को, पॉलिटी को, अपनी सोसाइटी को हम सीक्वेंस में समझते हैं, एक एक करके समझते हैं। तो आपको ये पढ़ना बहुत ही आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। वो आपको समझना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ पर एक बात आप लोग दिमाग में लेके चलो, दिमाग में रख के चलो कि एनसीईआरटी शुरू से ही कवर करनी है। अब रही बात कि एनसीईआरटी को पढ़ना कैसे है, वाई एनसीईआरटी, तो ये हमें चाहिए किसके लिए, तो हमें चाहिए संदर्भ के लिए। ये हमें चाहिए संदर्भ के लिए, कॉन्टेक्स्ट के लिए। ये चाहिए किसके लिए, तो ये चाहिए लॉजिक के लिए। किसके लिए, तो लॉजिक के लिए चाहिए। फिर किसके लिए चाहिए, तो एनसीईआरटी चाहिए इंफॉर्मेशन के लिए, ठीक है। तो इससे हमारा क्या होता है कि जो मेंस, मेंस आंसर राइटिंग होती है वो हमारी स्ट्रांग होती है। मेंस आंसर राइटिंग हमारी क्या होती है, उससे स्ट्रांग होती है। प्रीलिम्स के फैक्ट्स बहुत सारे ऐसे हैं जो कि आपके डायरेक्ट एनसीईआरटी से पूछ लिए जाते हैं।
जो प्रीलिम्स का फैक्ट्स है वो डायरेक्ट आपको एनसीईआरटी से कवर किया जाता है। तो किसी भी रेफरेंस बुक को पढ़ने से पहले आपको एनसीईआरटी पे अपनी पकड़, अपना स्ट्रांग होल्ड बनाना जरूरी है, तभी आप रेफरेंस बुक को भी समझ पाएंगे। अदरवाइज रेफरेंस बुक को आपको याद करना पड़ेगा और यकीन मानिए आप जीएस को याद नहीं कर सकते हैं, किसी भी कीमत पे आप जीएस को याद नहीं कर सकते हैं, वो रटने की चीज़ ही नहीं है। अगर आप उसको याद करने के चक्कर में आगे बढ़ेंगे, अगर आप उसको याद करना चाहेंगे तो यकीन मान लो कि आप उसे कभी याद नहीं कर पाएंगे और आप इन मौके पर उसको क्या करेंगे कि आप जाएंगे भूल, आपका दिमाग ब्लैंक हो जाएगा। तो आमतौर पर मैंने देखा है कि जो बच्चे होते हैं, जो अभ्यर्थी होते हैं, वो अभ्यर्थी एस्पायरेंट्स आमतौर पर इलेवन ट्वेल्व की एनसीईआरटी को पढ़ के वो समझते हैं कि उनकी कहानी खत्म हो गई, लेकिन नहीं, आपको शुरू से ही पढ़ना चाहिए। जैसे कि अगर मुझे पॉलिटी पढ़नी हो और पॉलिटी पढ़नी हो तो इलेवेंथ की पॉलिटी बहुत अच्छी किताब है, इलेवेंथ की पॉलिटी बहुत अच्छी किताब है, लेकिन नाइन्थ में बेसिक्स दिए हुए हैं, टेंथ में बेसिक्स दिए हुए हैं। जैसे यहां पर बात होती है डेमोक्रेसी की, वाई डेमोक्रेसी, क्यों हमें डेमोक्रेसी, क्यों हमें लोकतंत्र चाहिए, लोकतंत्र बेहतर कैसे होता है, मानक लोकतंत्र क्या होता है, ये सब बातें आपको मिलती हैं कहाँ, नो तो नाइन्थ की एनसीईआरटी से। और टेंथ वहाँ पर इलेक्शन के बारे में भी बताया गया है, वो थ्योरीज दी गई हैं, वो आपको बहुत सरल तरीके से समझाया गया है। टेंथ की अगर बात करें तो वहाँ पर फेडरलिज्म, फेडरलिज्म समझाया गया है, वहाँ पर प्रेशर ग्रुप समझाया गया है, प्रेशर ग्रुप समझाया गया है। जैसे कि हम लोग आमतौर पर बात करते हैं कि इंडिया एक यूनियन है, it's quite differ from the federation, या फेडरेशन से थोड़ा अलग है, बहुत ज़्यादा अलग है कह सकते हैं। तो क्यों इंडिया फेडरेशन से अलग है? तो टेंथ की एनसीईआरटी में बताया गया है कि जो फेडरेशन होता है, जो फेडरेशन होता है वो दो तरह का होता है, एक होता है, एक होता है होल्डिंग टुगेदर, एक होता है कमिंग टुगेदर। तो हमारा जो फेडरेशन है वहां पर राज्य आपस में मिलके नहीं बने थे, उसको होल्ड किया गया है, पकड़ा गया है। इसलिए India is not federation in constitution, it is union.
तो हम बड़ी बड़ी बातें किताबों से पढ़ सकते हैं, लेकिन ये जो बेसिक छोटी सी बातें हैं ये हमें तभी पता चलेगी जब हम बच्चों की किताबों को पढ़ें। अगर मैं ज्योग्राफी की बात करूं तो वहाँ पर एक टॉपिक है क्लाइमेटोलॉजी, और वहाँ पर बताया गया है मानसून के बारे में ज्योग्राफी में। और मानसून को यकीन मानिए जितना बेहतर तरीके से वहाँ पर समझा दिया गया है, उससे ज़्यादा, उससे अधिक आपको ना यूपीएससी में पढ़ना है ना बीपीएससी में पढ़ना है। वहाँ पर अल नीनो के बारे में बताया गया, सदर्न ऑसिलेशन एसओ के बारे में बताया गया है, वहाँ पर आपको चर्चा की जाती है आईटीसीजेड की चर्चा की जाती है। तो ये सब बेसिक बातें जो हैं वो आपको कहाँ मिल रही हैं, तो मिल रही हैं बच्चों की किताबों में। एट्थ क्लास में जाएंगे तो आपको वहाँ पर मिलेगा कि भाई जो ग्रास लैंड है अलग अलग, जो हमारा फॉरेस्ट टाइप है अलग अलग, वो क्या होता है, कैसे होता है, वहाँ पर बहुत छोटी छोटी बातों को आपको बताया गया है। एट्थ क्लास में आपको बताया गया है कि जो प्रिजनर्स होते हैं सिविक्स में उसके राइट्स क्या हैं, डीके बासु गाइडलाइंस क्या है, ये सब बातें जो शायद आप बड़ी बड़ी किताबों में भी मेंशन नहीं की गई हैं वो आपको मिलता है एनसीईआरटी में। तो एनसीईआरटी आपको चाहिए कॉन्टेक्स्ट के लिए, संदर्भ के लिए, लॉजिक के लिए और इन्फॉर्मेशन के लिए। अब रही बात कि एनसीईआरटी पढ़े कैसे, है ना, तो मैं इसको हटा रहा हूं। आप एनसीईआरटी पढ़े कैसे, तो यहां पर एक बात आप दिमाग में हमेशा रखिए कि एनसीईआरटी पढ़ना जो है वह बच्चों की किताब पढ़ना बच्चों का खेल तो बिल्कुल ही नहीं है। बच्चों की किताब अगर बच्चों को पढ़ानी हो तो बच्चों का खेल है, लेकिन बच्चों की किताब जब बड़ों को पढ़नी है तो वो बड़ों का खेल होता है, बच्चों का खेल नहीं होता है। आप मेरी पॉइंट को समझने की कोशिश करिए, आप बातों को समझिए। जैसे अगर किसी एनसीईआरटी का एग्जाम्पल लिया जाए, किसी क्लास की एनसीईआरटी का एग्जाम्पल लिया जाए, तो क्लास सिक्स में, क्लास सिक्स में अगर मैं बात करूं तो आप देखो कि हिस्ट्री का मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं। ये जो हमारे हमारी किताब है, आप लोगों को दिख रहा होगा आवर पास्ट पार्ट वन, हमारे अतीत भाग एक। और ये मैं जब क्लास लूंगा तो आपको वहां पर एनसीईआरटी का जो पीडीएफ है वो भी ओरिजिनली आपको मैं वन बाय वन पढ़ाऊंगा। वहां पर देखो, आप गौर करना, आप लोग देखने की कोशिश करना। मैं सोचता हूं कि अगर वो मिल जाए तो आपके लिए बेहतर होगा। हाँ, इसको देखने की कोशिश करो आप, मुझे लगता है कि आप लोगों को दिख रहा होगा, है ना। मैं इसको पढ़ाऊंगा, आप यहां पर देखिए कि हमें पढ़ना कैसे है और क्या नहीं पढ़ना है और क्या छोड़ देना है। अब यहां पर यह जो बता रहा है, कैसे पता लगाएं, ये हमारे कोई खास मतलब का नहीं है। हमें यहां पर यह समझना है कि बहुत पहले क्या हुआ, यह कैसे जाना सक, जा सकता है। तो यह बता रहा है कि हम इतिहास में कौन-कौन सी तकनीक का इस्तेमाल करते हैं, क्या-क्या करते थे। तो वहाँ पर हम बहुत माइन्यूटली देखेंगे कि इसके सोर्स क्या-क्या हैं। तो अगर हम इसको भी स्किप करें तो आप देखिए यहाँ पे कि लोग रहते कहाँ थे। तो यहाँ पर देखो नर्मदा नदी का पता लगाओ, ये पहले ही बता रहा है कि आपको क्या करना है। तो नर्मदा नदी का आपको पता लगाना है, नर्मदा नदी, यानी ये कहना चाह रहा है कि हमारे पास नर्मदा नदी के पास लोग रहते थे और कुछ कौन से थे जो शुरू में रहते थे वो कुशल संग्राहक थे, यानी हमारे पास जो अर्ली मैन थे वो फूड गैदरर थे। क्या थे वो? फूड गैदरर थे, वो संग्राहक थे। और क्यों उनको वो क्यों फूड का संग्रह करते थे, क्यों नर्मदा घाटी में रहते थे? तो आसपास में विशाल संपदा किसकी, तो जंगलों की थी, यानी जंगल से वो अपने फूड को लिया करते थे। तो ऐसे हम लोगों को इंपॉर्टेंट लाइंस को अपने नोट्स में नोट करना पड़ेगा। और अगर मैं बात करूं कि अगर हमें आगे भी बढ़ना हो तो आप यहां पर देख लो कि उत्तर पश्चिम में सुलेमान और किरथर पहाड़ियों का पता लगाओ। यानी आपने आप देखा कि इस किताब से हमें क्या पता करना है, तो हमें पता करना है एक नर्मदा के बारे में, नर्मदा घाटी के बारे में पता करना है। दूसरा हमें पता करना है सुलेमान और किरथर के बारे में, सुलेमान और किरथार के बारे में पता करना है। क्यों सुलेमान और किरथार में पता करना है? तो यहां पर 8000 साल पहले स्त्री पुरुषों ने सबसे पहले गेहूं और जौ जैसी फसलों को उपजाना प्रारंभ किया था। यानी भारत में अगर पहली बार कोई कहीं खेती हो रही है तो सुलेमान और किरथार के इलाके में हो रही है। और सुलेमान और किरथार के बाद आप बता रहा है कि उत्तर पूर्व में गारो तथा मध्य भारत में, उत्तर पूर्व में गारो तथा मध्य भारत में विंध्य पहाड़ियों का पता करना है। यानी तीन लोकेशन या चार लोकेशन हम कहें तो एक मिल गया हमें विंध्य और उसके बाद बन जाता है गारो पहाड़ी। अब अगर ये हमें चार पॉइंट्स पता है कि ये चार पॉइंट्स हमें ढूंढने हैं, then we have to follow the map given in NCERT। And वो जो मैप दिया हुआ है वो मैप आप देखिए कि मैप कितना बढ़िया तरीके से बनाया गया है। आप यहां पर देखिए कि किरथार कहां है, सुलेमान कहां है, किरथार और सुलेमान कहां है। तो यहां पर देखिए कि इस मैप में नदियों के बारे में भी बता दिया गया है और उन नदियों को ध्यान से देखिए कि ये महानदी की घाटी होगी, यहाँ पर ये नर्मदा नदी है, ये तापी नदी है। यहाँ पर जो बता रहा है कि विंध्य पहाड़ियाँ इस साइड में है, ये सोन नदी है, ये चंबल है, ये गंगा है। इधर से आप देखिएगा कि पंजाब की जो पांचों नदियां हैं, सिंधु नदी, झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलज, और यहाँ पर माउंटेन रेंज सुलेमान और किरथार। तो यहीं पर बताया कि गेहूं और जौ की खेती हुई थी, गेहूं और जौ की खेती हुई थी यहाँ पर। उसके बाद बता रहा है गारो हिल्स के पास, विंध्यन हिल्स के पास, उसके बाद नर्मदा नदी में लोग कैसे कैसे रहते थे। तो हम यहाँ पर लोकेट करेंगे, चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे। गारो मध्य भारत में विंध्य पहाड़ियों का पता लगाओ। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि हमें मैप को भी फॉलो करना है, साथ में सिर्फ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उसको हमें कवर करना है। सिंधु और उसकी सहायक नदियों को पता करिए। और जो बता रहा है सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व इन्हीं नदियों के किनारे आरंभिक नगर फले फूले, यानी कि बेसिक सी बात है, दुनिया में कहीं पर भी सिविलाइजेशन डेवलप हुआ है तो क्या हुआ है, कोई ना कोई नदी के किनारे हुआ है। तो हम अपने नदियों के किनारे अपने इनिशियल सिविलाइजेशन को, प्रारंभिक सभ्यताओं को ढूंढ सकते हैं। और कौन सी नदी, तो हम सिंधु नदी की बात करेंगे। सिंधु नदियों में अब बता रहा है कि सैंतालीस सौ साल पहले, तो सैंतालीस सौ साल पहले अभी है साल किसका, तो अभी है साल हमारा 2024 का। तो हम इसको ऑन एन एवरेज बता लेते हैं, 2000 मान लेते हैं। तो सैंतालीस सौ साल पहले का मतलब हो गया कि आज से ईसा से 2700 बिफोर क्राइस्ट, 2700 की बात ये कर रहा है। तो 2700 साल पहले यानी ईसा से 2700 साल पहले इंडस वैली के इलाके में, सिंधु नदी के इलाके में एक सिविलाइजेशन डेवलप हुआ था। वो बेसिक सोर्स हमें पता चल रहा है। गंगा और सहायक नदी में सोन का पता करना है, नर्मदा का पता करना है, इंडस का पता करना है, सोन का पता करना है। यानी ये सब जो है सो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मगध में बता रहा है कि वर्तमान बिहार में एक बहुत ही शक्तिशाली साम्राज्य का स्थापना हुआ था। That is talking about the Mauryan empire, Magadh का साम्राज्य। हर एक dynasty, Mauryan dynasty and then आगे भी सो ऑन बढ़ेंगे। उसके बाद बता ये रहा है कि इंडिया की बाउंड्री जो है सो शुरू से ही, इंडिया की बाउंड्री शुरू से ही तीन सब तरीके, तीन साइड से समुद्र से घिरा हुआ है, इधर पहाड़ियों से घिरा हुआ है। तो वह बाउंड्री जो है सो एक ऑब्स्ट्रक्शन का काम करती थी, लेकिन लोगों ने उसके पासेज से, उसके दर्रों से एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट किया। और माइग्रेट किया तो कौन-कौन लोग माइग्रेट कर रहे हैं, कैसे एक कल्चर दूसरी जगह पहुंच रही है, और ये बहुत सारी बेसिक बातें जो हैं आपको कहाँ मिल रही हैं, तो वो बातें मिल रही हैं NCERT में। कहाँ मिल रही हैं? NCERT में। अब यहाँ पर है कि हमारे देश का नाम इंडिया ही क्यों पड़ा।
हमारे देश का नाम इंडिया ही क्यों पड़ा और अतीत के बारे में हम कैसे जानते हैं, तो मैन्युस्क्रिप्ट बात के बारे में बता रहा है। पांडुलिपि जिसकी हिंदी होती है, क्यों होता है मेन्यू, तो मेन्यू का मतलब है हाथ, जो हाथ से लिखा गया हो। ये स, ये सारी जानकारी आपको एक चैप्टर, और भी किसकी, बच्चों की क्लास, क्लास सिक्स की किताब से आपको मिल रही है। तो आप इमेजिन करिए कि जैसे जैसे हम हायर क्लास में जाएंगे, ये अशोक का इंस्क्रिप्शन है, पांडुलिपि की लिमिटेशन क्या है, तो कीड़ों ने खा लिया। एक बेसिक सी बात है जो बच्चे आराम से समझ सकते हैं और जो आपके लिए उतनी ही ज़्यादा ज़रूरी भी है। उसके बाद हमारे यहाँ क्या है, तो महाकाव्य हैं, कविताएं हैं, नाटक हैं, कई सारे संस्कृत में है, प्राकृत में है, तमिल में है। जो भाषा हमारे पास होगी उसी में ही लिखा जाएगा ना। यानी हम इससे यही मालूम कर रहे हैं कि हमारे यहाँ जो भी मैन्युस्क्रिप्ट है उस समय भाषा संस्कृत थी, उससे पहले प्राकृत और तमिल में भी मिला है। उसके बाद यहाँ पर बता रहा है कि मेटल्स का यूज किया गया, पत्थरों का यूज किया गया, तो इसका क्या एडवांटेज होगा, क्योंकि यहाँ पर जो ब्रेन स्टॉर्मिंग, ब्रेन स्टॉर्मिंग का क्वेश्चन है, क्या तुम बता सकती हो या बता सकते हो कि कठोर सतह पर लिख लिखवाने के क्या लाभ थे, ऐसा करने में क्या-क्या कठिनाइयाँ आती थी, तो ये आपको सोचना है। यह अभिलेख कहाँ मिला है, तो 2250 वर्ष पुराना यह अभिलेख वर्तमान अफगानिस्तान के कंधार से प्राप्त हुआ है। इस पर अशोक का नाम उत्कीर्ण है। इसके बारे में हम लोग अगले क्लास में पढ़ेंगे, लेकिन आपको बेसिक यह बता रहा है, ये पॉटरीज के बारे में बता रहा है, ये कॉइन्स के बारे में बता रहा है जो चलता था उस समय में। तो आप देख रहे हैं कि जो इंट्रोडक्शन हिस्ट्री का हो सकता है, इससे बेहतर क्या हो सकता है, तिथियों का मतलब क्या है, इतिहास और तिथियों में क्या होता है। हम यहाँ पर देखिए कि आप यहाँ पर बता रहा है बहुत बेसिक सी बात जो सबको पता होनी भी चाहिए कि बीसी का मतलब क्या होता है, फिर एडी का मतलब क्या होता है, then AD की जगह बीसीई कभी-कभी लिखा जाता है, बीसीई, या फिर यहाँ पर लिखा जाता है क्या, तो सीई कॉमन एरा। Then आप अगर यहाँ पर देखिए तो before present BP, before present अद्य पूर्व, वर्तमान से पहले। तो ये सब चीज़ें आपको पता करनी है और आपको पता इससे होता है, तो बहुत बेसिक सी बात है, लेकिन कितनी ज़रूरी बात है अनुमान आप लगा सकते हैं। अब यहाँ पर दिया हुआ है कुछ क्वेश्चंस, ये क्वेश्चन हम भी हमें करने चाहिए। बच्चों के लिहाज से अगर हम देखें तो ये बहुत साधारण सी बात है, लेकिन, लेकिन यह बात उतनी भी साधारण नहीं है जितना आप समझने की समझ रहे हैं। ठीक है, तो अगर हम बात करें यहाँ पर तो ये हमारा हो गया यहाँ पर कहानी खत्म। तो क्लास सिक्स में फिर ऐसे ही बढ़ते अगर हम चलते हैं पीछे की ओर तो आप देखिएगा कि आपको मिलेगा क्लास सिक्स, हम यहाँ पर class seven, class eight, class nine, class seven के बारे में यहाँ पर दिया हुआ है। हिस्ट्री की किताब हम देख सकते हैं, ज्योग्राफी की किताब देख सकते हैं। चलो ज्योग्राफी की बुक को एक देखते हैं। हमारा पर्यावरण, हमारा पर्यावरण अभी डाउनलोड करने का कोई मतलब नहीं बनता, वो मैं आपको लेके पीडीएफ बताऊंगा। तो यहाँ पर बेसिक सी बात है कि हमें क्या-क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ये बात आप समझ में आ रही है आप लोगों को। अब हम अगर आगे बढ़ें, मूव करें, तो क्या मूव करें कि एनसीईआरटी से नोट्स कैसे बनाएं, how to prepare notes from NCERT. तो आपको कभी भी लंबे लंबे सेंटेंस को लिख के वाक्य नोट्स नहीं बनाने हैं। आपको आमतौर पर जो नोट्स बनाना है वो बनाना है पॉइंट्स में, और वो नोट्स बनाना है शॉर्ट, समराइज नोट्स बनाना है, क्योंकि आपको जल्दी जल्दी रिवीजन करना पड़ता है। एनसीईआरटी is important, इसमें कोई डाउट नहीं है कि एनसीईआरटी बहुत ज़रूरी है, लेकिन एनसीईआरटी ही सब कुछ नहीं है, उसके अलावा भी हमें बहुत सारे काम करने होते हैं यूपीएससी क्रैक, बीपीएससी, किसी भी पीसीएस को क्रैक करने के लिए। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं कि आप ऐसे नोट्स बनाइए जो कि आपका नोट्स एक से दो पेज में एक चैप्टर समरीज उसका आ जाए। जैसे एक चैप्टर के लिए बना, तो अगर मैं जो जिस चैप्टर को मैंने सिक्स वाली दिखाई है आपको, अगर उसका नोट्स बनाया जाए तो हार्डली एक पेज, हार्डली एक पेज का वो नोट्स बनेगा। उसके अलावा वो नोट्स, उसके अलावा लेंथी करने का कोई मतलब बनता ही नहीं है। तो एक से दो पेज का नोट्स बनाइए, उसके बारे में छोटे-छोटे सेंटेंस में आप उसको लिखिए और जो ज़रूरी चीज़ें हैं उसको अंडरलाइन करके, क्योंकि आप उसको रिवीजन करेंगे तो बहुत जल्दी आपका क्विक रिवीजन हो जाए। जैसे मान लो कि हमें इंडस वैली पढ़नी है, सपोज अगर हमें इंडस वैली के बारे में पढ़ना है और हमने क्लास सिक्स में इंडस वैली के बारे में कुछ पॉइंट्स बनाए हैं, क्लास सेवन में बनाए हैं, क्लास एट में बनाए हैं, अकॉर्डिंगली अगर हम मूव करें, हालांकि क्लास एट मॉडर्न हिस्ट्री के बारे में है, क्लास सेवन आपके मिडिवल हिस्ट्री के बारे में है और क्लास सिक्स बिल्कुल याद रखिएगा, class six basic of ancient history, class seven is basics of modern and class eight, sorry class seven is medieval and class eight is modern. Then तो क्लास सिक्स के हम अपने नोट्स को एक बार प्रेफर, रेफर करेंगे और एंशिएंट के बारे में जो भी बेसिक पॉइंट हैं हमें वहाँ पर मिल जाएंगे। Then हमें और भी कोई किताब कवर करने की ज़रूरत हो तो हम वहाँ पर कवर करेंगे, आइदर रामशरण शर्मा और तमिलनाडु बोर्ड। लेकिन हमें बेसिक्स कहाँ से मिलेंगे, तो हमारे एनसीईआरटी से मिलेंगे, है ना। तो हम लोग वैसे ही एनसीईआरटी को पढ़ेंगे। बेसिकली मैं आपको पढ़ाता हूं पॉलिटी, और हिस्ट्री। तो मैं तो इसकी एनसीईआरटी तो हर हाल में कवर करूंगा ही करूंगा। अगर टीम से बात करने के बाद और भी एनसीईआरटी के जो सेक्शन है साइंस को छोड़ के मैं कोशिश करूंगा कि अगर मुझे मिल जाए तो बेहतर है, लेकिन teaching is a team work not a individual effort. तो हम एज अ टीम काम कर रहे हैं, तो यहाँ पर टीम का जो डिसीजन होगा वो मेरा डिसीजन होगा। तो पॉलिटी की बात हो जाएगी, यहाँ पर हिस्ट्री की बात हो जाएगी, ज्योग्राफी आप एनसीईआरटी से कवर करिए तो पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी। इकोनॉमी में थोड़ा सा बेसिक आपको मिल जाता है क्लास 9 और 10 में। 6, 7, 8 में इकोनॉमी का कोई जिक्र है नहीं, 6, 7, 8 में इकोनॉमी की कोई जिक्र नहीं है, 9, 10 में वो बेसिक मिलता है। 11th में आप कवर कर सकते हैं, लेकिन क्या कवर करेंगे तो I think आपको मैक्रो करना चाहिए, not micro. ठीक है, तो आप यहां पर कवर कर सकते हैं। 11th में आपको एक और किताब आती है, मुझे एग्जैक्ट उसका नाम याद नहीं है, but economic history of India something ऐसा करके कुछ है, तो आप उसको कवर करेंगे तो इससे आपकी इकोनॉमी तैयार हो जाएगी। Then आपको, आपको ऐसा क्या लग रहा है यहाँ पर कि हमने देखा पॉलिटी के बारे में, हमने देखा हिस्ट्री के बारे में, ज्योग्राफी के बारे में और इकोनॉमी के बारे में, वो एनसीईआरटी आपको बेस प्रोवाइड करता है। ठीक है, इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंस में हम बहुत मोटी-मोटी किताबें पढ़ते हैं, लेकिन अगर हमें जल्दी कवर करना है तो आप क्लास 12 की एनसीईआरटी को कवर कर सकते हैं। ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि जो आपकी एनसीईआरटी की क्लास है वो एनसीईआरटी की क्लास आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपने यहाँ पर एक बात और गौर किया होगा कि एनसीईआरटी क्यों पढ़ें, एनसीईआरटी कैसे पढ़ें और एनसीईआरटी से नोट्स कैसे बनाएं, वो बेसिक बात मैंने आपको बहुत मोटा-मोटी बातें मैंने बता दी है। और जब मैं चैप्टर लेके आऊँगा आपके साथ तो जो भी इंपॉर्टेंट लाइंस होंगे वो मैं उसको वहाँ पर अंडरलाइन करूँगा और आपको कहूँगा कि आप उसी समय अपने इसको नोटबुक में रोड राइट डाउन कर लें, तो आपकी साथ-साथ में नोट्स बनती चली जाएगी। और यकीन मानो बच्चों की जो आपकी एनसीईआरटी है, ये एनसीईआरटी कंपलसरी है, मस्ट है। जिसने एनसीईआरटी पर विजय पा लिया, जिसने एनसीईआरटी पर विजय पा लिया है, उसको बहुत ज़्यादा समस्या आगे चल के आने वाली नहीं है। एनसीईआरटी ऑलमोस्ट आपके सिलेबस के 65 टू 70% को ऐसे ही कवर कर लेता है, 65 टू 70% को ऐसे ही कवर कर लेता है। नेक्स्ट जो 30% होता है हमारे पास, उस 30% के लिए हमारे पास अदर रिसोर्सेज हैं।
उस अदर रिसोर्सेज पर जाने से पहले आपका बेस क्लियर होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अदरवाइज़ आप क्या करते हैं कि आप चीज़ों को रट्टा मारने लगते हैं और रट्टा मारने के बाद आपको वो शायद अगर एग्ज़ाम में एग्जैक्टली रिकॉल ना हो तो आप उस समय बहुत ही परेशानी में पड़ जाते हैं, आइदर प्रीलिम्स और इन मेंस, चाहे वो प्रीलिम्स का हो चाहे वो मेंस का हो, आपको बहुत ज़्यादा समस्याएं वहाँ पर होने लगती हैं। तो इस स्थिति में ज़रूरी ये है कि आप कॉन्सेप्ट बिल्डअप करें, कॉन्सेप्ट बिल्डअप करें। और कॉन्सेप्ट बिल्डअप होता है किससे? तो वो होता है NCERT से। क्योंकि अगर आपके पास कॉन्सेप्ट होगा और कुछ फैक्ट आप अगर मिस भी कर रहे हो तो आप अपने आंसर को एक वैलिड आंसर के रूप में कन्वर्ट कर पाएंगे। आप वहां पर क्या कर सकते हैं कि उस आंसर के साथ आप न्याय कर पाएंगे। कहीं भी बेमतलब की बातें आप नहीं लिखेंगे। अगर आप चीज़ों को रिलेट करना चाहें तो आप रिलेट कर सकते हैं, वो आपको मिलेगा NCERT से। आपको इंट्रो का मटेरियल मिलेगा, कंक्लूजन का मटेरियल मिलेगा, क्योंकि NCERT कंप्रिहेंसिव लिखी जाती है, आपको लॉजिक्स मिलेंगे। तो NCERT कवर करना जरूरी है। और मेरा ये मानना है कि अब एक सवाल होता है ओल्ड वर्सेस न्यू, किसको कवर करें, ओल्ड को कवर करें या न्यू को कवर करें? तो मेरा ये मानना है कि आपके पास अगर बहुत समय है, आप बिल्कुल फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के बच्चे हैं, तो आप ओल्ड वाली को भी देख लो, मैं मना नहीं करूंगा। लेकिन जो बच्चे जिनके पास समय नहीं है, तो NCERT बदल रहा है, यानी नई NCERT आई है, तो यूपीएससी भी बदल रहा है, यूपीएससी भी चेंज हो रहा है, एग्जामिनेशन के पैटर्न्स बदल रहे हैं। तो वहाँ पर आपके लिए जो नई वाली NCERT है वो आपको बहुत ज़्यादा मदद करती है, क्योंकि यहाँ पर फोकस किया गया है कॉन्सेप्ट पर और यहाँ पर ज़्यादा फोकस है फैक्ट पर। फैक्ट से थोड़ा सा कॉन्सेप्ट की ओर मूव कर रहा है NCERT. और अब जो NCERT है उसने आर्ट एंड कल्चर पर, उसने आर्ट एंड कल्चर पे फोकस करना शुरू किया है। इसके जो बॉक्स होते हैं बने हुए, उसमें जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, उस बॉक्स के जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है वो आपको मिलता है कहां से? तो वो मिलता है NCERT से। ओके, वो कहां से मिलेगा आपको? NCERT से मिलेगा। तो इसका मतलब ये है कि आपको NCERT यहां पर पढ़ना चाहिए। तो आज के लिए, आज की क्लास के लिए I hope कि आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी, आपको समझ में आया होगा। तो आप इस क्लास के लास्ट में आप कमेंट में आप लिखिए आपको क्लास कैसी लगी, और दूसरी बात है कि आप कितने तैयार हैं NCERT series के लिए, NCERT series के लिए, वो भी आप अपने कमेंट में बताएंगे। और यकीन मानो कि हो सकता है प्रोबेबली कल से आपको क्लास सिक्स की मैं हिस्ट्री NCERT शुरू कर दूंगा, ठीक है। और then history cover करने के बाद और भी टॉपिक पर मैं मूव करूंगा। तो कोशिश करेंगे कि आराम से पढ़ें, आहिस्ते पढ़ें, इस पर ज़्यादा हड़बड़ी नहीं हो। आपको अगर उस क्लास को लाइव देखेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होगा, क्योंकि लाइव में आप क्या कर सकते हैं, अपने क्वेश्चंस को पूछ सकते हैं। और मैं कमेंट लेने की कोशिश करता हूं, और कोई कमेंट अगर ऐसा आया जहां पर मुझे एक्सप्लेन करना, करने की ज़रूरत है तो मैं वहां पर एक्सप्लेन भी आपको करूंगा। लाइव क्लास एक तरह से ऑफलाइन की तरह क्लास हो जाती है, जहां पर मैं आपसे डायरेक्ट इंटरेक्ट कर पाता हूं। तो आप हमारे चैनल से जुड़िए, इस क्लास को लाइक सब्सक्राइब शेयर करिए, हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। और NCERT के क्लास में आप सभी का स्वागत है, जो अगले ही दिन से यानी कल से ली जाएगी। Thank you very much guys, आप सब का इंतज़ार रहेगा उस क्लास में। आप आइए और आप आने के बाद जुड़िए और अपनी तैयारी को पुख्ता करिए मेरे भविष्य के प्यारे IAS। Thank you very much.